So welcome to Financial Funda guys. आज का जो वीडियो है हम बात करने वाले हैं यहाँ पे पैसे से रिलेटेड ऐसी इंफॉर्मेशन जो हम लोगों को बहुत बार बचपन से दी जाती है, चाहे अनचाहे में दी जाती है, राइट? Because हमारे यहाँ पे financial education and financial literacy की कमी है, तो it will make a difference कि हमें बचपन से क्या सिखाया जाता है। एक बिजनेसमैन के बच्चों को अलग तरह का इन्फॉर्मेशन दिया जाता है एज़ कंपेयर टू एक सर्विस वाले बच्चों को। एंड मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि एक बहुत ही बेटर है एक बहुत ही ख़राब है, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ। दोनों जो तरीके हैं काम करने के एंड मनी मैनेज करने के एंड ये वाले, ये तरीके अपनी अपनी जगह पे सही हैं, अपने अपने तरीके से सही बनते हैं, उनके उनके हिसाब से जिस तरह से हमको सिखाया जाता है। And this has a an issue, क्योंकि हमारे यहाँ पे स्कूल्स में, कॉलेज में, मैंने देखो मैंने स्कूल का किया काम, मेरा बीटेक इंजीनियरिंग कंप्लीट किया, मैंने मेरा Masters किया, राइट? एंड Masters तो मेरा एमबीए में है, right? And with a specialization in marketing, उसमें मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ा, कितना कुछ पढ़ा, इनफैक्ट वो यूएस से पढ़ा, तब भी मुझे फाइनेंशियल लिटरेसी को लेके एक भी चीज़ सिखाई नहीं गई। ये जो चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, इसमें बहुत सारी चीज़ें मैंने नोटिस किया है कि लोग मुझे बोलते हैं, जो लोग मेरे साथ शेयर करते हैं कि हमारे पेरेंट्स ने हमें बताई हैं, कुछ चीज़ें मेरे पेरेंट्स ने मुझे बताई हैं। अब वो अपनी अपनी जगह पे पेरेंट्स जो बताते हैं वो सेफ्टी के हिसाब से उनको क्या सही लगता है उस हिसाब से बताते हैं। तो not necessarily it was wrong, maybe it was wrong then, but आज वो रॉन्ग नहीं है या उनके टाइम पे रॉन्ग नहीं, राइट? तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि क्या क्या चीज़ें जिन जो ऐसी हैं जिन पे हमें ध्यान देना चाहिए, जो शायद तब वैलिड थे आज नहीं थे। फर्स्ट लाई बिगेस्ट जिसकी बात करें वो है सेव your money, right? धक्का लगा। सो, इसका मतलब क्या है? सो सेव your money में जो चीज़ हमें रेकमेंड की जाती है गाइस, वो रेकमेंड की जाती है कि अपना इनकम आया मान लो आपके पास एक लाख रुपए एज एन एग्जाम्पल, एक लाख में से बीस तीस हज़ार रुपये हर मंथ सेव करते जाओ अपने बैंक में। ज़्यादा हुआ तो उसकी एफ डी आर डी करा लो, बट वो भी यूजुअली नहीं, बट मेनली क्या बताया जाता है, save save save, cash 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 save कर लो। Problem with saving cash is number one, आप इन्फ्लेशन भी बीट नहीं कर पा रहे हो, राइट? इन्फ्लेशन है सात साढ़े सात परसेंट, आप इनफैक्ट एफ डी कराते हो तो भी अगर हम रियल रेट ऑफ रिटर्न की बात करें as compare to nominal rate of returns, अब ये रियल और नॉमिनल रेट ऑफ रिटर्न का फंडा क्या है, कल वाला वीडियो चेकआउट कर लो, मैं कार्ड में भी डाल दूंगा। तो हम इन्फ्लेशन भी बीट नहीं करते। अगर हमारे बैंक अकाउंट में तीन चार परसेंट पे भी पैसा पड़ा है, we are not beating inflation. इसमें बहुत सारे लोग Twitter पे गया जाओ तो आपको पता लगेगा, वो बोलेंगे जिंदगी भर थोड़ी ये इन्फ्लेशन रहने वाली है, कम भी तो होगी। ओ यस, पिछले काफ़ी सालों में तो हुई नहीं।
तो पिछले पाँच छः सात साल से तो आपका पैसा फिर भी लूज ही कर रहा था, राइट? पाँच छः सात साल में अगर हम सात परसेंट इन्फ्लेशन की बात करें तो आपके पैसे की वैल्यू आधी रह गई है टेक्निकली। एंड ये तो मैं ओवरऑल रेट ऑफ रिटर्न की बात कर रहा हूँ इन्फ्लेशन साइड से। अगर हम एजुकेशन में देखें, पिछले पाँच साल में प्राइसेस इतने बढ़ गए हैं कि डबल ट्रिपल हो रखे हैं। तो एजुकेशन में इन्फ्लेशन बहुत अलग है। तो सेव योर मनी का जो कॉन्सेप्ट है वो इनहेरेंटली फ्लॉड है आज की दुनिया में, जब इन्फ्लेशन हाई है। पुराने टाइम में अगर हम गोल्ड से बैकिंग था यूएस डॉलर का, it was the situation was different, right? अब ऐसा पॉसिबल नहीं है। एंड बिकॉज इतनी सारी प्रिंटिंग हो रही है तो save your money is the biggest lie. Now इसका ये मतलब है कि मैं बोल रहा हूँ कि पैसा सेव ही मत करो, बिल्कुल भी नहीं। I am saying save your money, but save it with a purpose, right? Purpose of having an emergency fund in cash for six months, twelve months of expenses. Purpose may be being कि मेरे को इन्वेस्ट करना है, पर्पस मे बी बीइंग कि मेरे को घर खरीदना है, पर्पस मे बी बीइंग कि मेरे को मेरे पेरेंट्स के लिए एक नई गाड़ी लेनी है। Whatever that purpose is, save for a purpose, don't just save to save. ये हो गई फर्स्ट बात। सेकेंड चीज़ जो हमारे अच्छे के लिए हमें बताई जाती है, एंड वो रेगुलरली पेरेंट्स के द्वारा, जान पहचान वालों के द्वारा, चाचू मामू ताऊ वगैरह ये सब लोगों की वजह से बताई जाती है। वो बताया जाता है रिस्क मत लो, सेफ है ना यार, इंजीनियरिंग कर ले, एमबीए कर ले, लाइफ सेट है, सेफ है, राइट? आईटी के लिए पढ़ाई कर लो, सेफ है, डॉक्टर बन जाओ, सेफ है, फाइन, सेफ है, बट इज इट? आप अगर रिसेशन के टाइम पे देखो, बड़े बड़े अच्छे अच्छे engineers they are being thrown off, right? Layoffs regularly होते हैं। आप सेफ्टी के पीछे भागोगे तो यहाँ पे अटक जाओगे। हमें क्या करना है, हमें सेफ्टी भी इंप्रूव करनी है, बट हमें कैलकुलेटेड रिस्क लेने हैं लाइफ में। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है धंधो इन्वेस्टर नाम की एक मोनीश पबराई की किताब है, बहुत ही अच्छी किताब है। उसमें उन्होंने पटेल फैमिली ने यूएस में कैसे मोटेल्स और ये जो अपने गैस स्टेशन, गैस स्टेशन के ऊपर ग्रोसरी स्टोर्स, ये इतना बड़ा यूएस का सबसे बड़ा empire motel business Patel family का, पटेल फैमिली का है, उन्होंने कैसे वहां जाकर बिल्ड किया, आप समझो। तो उसका कॉन्सेप्ट है heads I win, tails I don't lose much. Richard Branson का एग्जाम्पल मैं यहाँ पे दे सकता हूँ। जब उन्होंने वर्जिन एयरलाइंस की बात की तो उन्होंने बड़े बड़े करोड़ों लाखों के प्लेन्स नहीं खरीदे, उन्होंने उनको रेंट पे लेना चाहा, उन्होंने उनको लीज पे लेना चाहा कि बाय चांस अगर ये फ्लाइट वाला आइडिया नहीं काम करता है तो वो करोड़ों मिलियंस और मिलियंस के डेट में ना हो, उनको जो जेब से देना पड़े वो कम देना पड़े। Now even that amount was big, right? मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि उनको जो कुछ लाख डॉलर देने थे वो बहुत ही छोटा अमाउंट है। मैं बोल रहा हूँ कंपेयर टू दसों मिलियन, पचासों मिलियन उनको लेना पड़ता है एक एयरलाइन कंपनी स्टार्ट करने के लिए। कंपेयर टू दैट कुछ लाख डॉलर का लॉस बेटर है ना, अगर नहीं चला तो क्या हुआ, चल गया। Heads he wins and he wins ridiculously big कि वो आज आइलैंड पे आइलैंड खरीद सकते हैं, कंट्रीज खरीद सकते हैं। Tails he loses not much. At that point अगर हम उनकी बायोग्राफी देखो और वो सब देखो, that amount was still a big amount to him, but still comparatively did not lose much. तो हम हमारी लाइफ में कैलकुलेटेड रिस्क लेना चाहते हैं, चाहे अब वो इंजीनियरिंग के साथ साथ कुछ करना हो हमें या ना करना हो। सो थिंक कि आप अगर रिस्क लेना पड़े, अब ये इन्वेस्टमेंट में भी आता है गाइस एंड ये करियर में भी आता है, अगर आपको रिस्क लेना पड़े तो छोटा लेना पड़े। एज अगर मैं इसको इन्वेस्टमेंट साइड से आपको एक एग्जांपल देना चाहूँ तो इन्वेस्टमेंट साइड से आप एग्जाम्पल बहुत अच्छा ले सकते हो कि आप डाइवर्सिफिकेशन कर रहे हो बट आप स्मॉल कैप पोर्टफोलियो भी बिल्ड कर रहे हो, राइट। तो अपने पोर्टफोलियो का आप टेन ट्वेंटी परसेंट ही स्मॉल कैप इसमें डालते हो, स्टॉक्स में डालते हो या क्रिप्टो में कॉइन्स में डालते हो। So what happens is if you win, right, small cap बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं, पॉसिबिलिटी है, बट उनका डाउन रिस्क भी काफ़ी ज़्यादा है। कॉइन्स छोटे वाले बहुत ही ज़्यादा रिस्की हैं, बहुत ही ज़्यादा रिस्की हैं, जीरो जा सकता है कैपिटल, बट अपसाइड भी अच्छी हो सकती है। उनकी अपसाइड मान लो कोई एक कॉइन जो है वो फिफ्टी एक्स आपको देगा, आपका पोर्टफोलियो के वारे न्यारे हो जाएंगे, आपका पोर्टफोलियो दस पंद्रह पचास गुना बढ़ जाता है। <clears throat> अगर आपने दस परसेंट आपके पोर्टफोलियो का एक कॉइन में डाला था या छोटे कॉइन्स में डाला था, वहां से आपको फिफ्टी एक्स देखने को मिला तो आपका पोर्टफोलियो फाइव सिक्स एक्स हो जाता है। Now five six x downside क्या हुई कि आपके पोर्टफोलियो का बीस परसेंट लूज करते हो जो आपने स्मॉल कैप कॉइन्स में डाला है। वो स्मॉल कैप कॉइन्स या स्टॉक्स मान लो पर स्टॉक आपने दो परसेंट ही दिया, तो एक लाख में सिर्फ दो हज़ार आपको डालना है इस स्मॉल कैप में। रिस्क क्या है? टू परसेंट का। रिवॉर्ड क्या है? आपका पोर्टफोलियो थ्री फोर एक्स हो सकता है। Heads I win big, tails I don't lose much. We want to take calculated risks as compare to जो हमें सिखाया जाता है, सेफ खेलो, सेव करो, इन्वेस्ट कर रहे हो तो थोड़ा कन-, ज़्यादा ही कंजर्वेटिवली इन्वेस्ट करो, राइट। अगर करियर साइड पे जा रहे हो आराम से चलो, जल्दी मत करो, जॉब हॉपिंग मत करो अपना सैलरी बढ़ाने के लिए, अपना स्टेटस बढ़ाने के लिए जॉब मार्केट में। Hold, and that is very very risky. Safe is risky आज की डेट में। नंबर तीन, focus on your job and money will come. अभी वो जमाना गया कि जब हम एक जॉब में बीस साल पच्चीस साल यहाँ पे काम करेंगे। Job hopping is a great way to get raises. हालांकि इसके पैरेलल में एक बहुत अच्छा चीज़ हो जाता है, एक इंसान जो एक जॉब में एक इंडस्ट्री में ज़्यादा साल बिता ले, उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, बिकॉज वो डीप चला जाता है उसमें। एंड डीप स्पेशलाइज्ड जनरलिस्ट्स, आपको पता बहुत है बट आप एक चीज़ में डीप हो, जिसको हम टी शेप्ड करियर ट्रेजेक्ट्री भी बोलते हैं, टी शेप्ड मार्केटिंग होता है, राइट। तो ब्रॉडली मुझे सब पता है बट एक कैटेगरी है जिसमें मैं स्पेशलिस्ट हूँ। They those kind of people are regarded very very highly. So focus on your job is fine, but आपको पैरेलल में नए स्किल्स, साइड हसल्स, इस पे भी काम करना पड़ेगा। You can not focus just on your job. इसका मैं आपको दो एग्जाम्पल दे सकता हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल दे सकता हूँ, आपकी जॉब आपको जो सैलरी देती है, टैक्स स्ट्रक्चर की बात करें तो हम एज एन एम्प्लॉय बेस हैं। जो भी टैक्स में चेंजेस आएंगी, लोगों को सब्सिडीज इंट्रोड्यूस की जाएंगी, उनको फ़ायदे इंट्रोड्यूस की जाएंगे, वो गवर्नमेंट का रेवेन्यू में से कटेगा। गवर्नमेंट रेवेन्यू कैसे बढ़ाएगी? टैक्स कलेक्शन से। टैक्स ज़्यादा कौन भरता है? Employees. So in parallel if I look at, let's say मैं एक जॉब कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ जॉब नहीं करो, I am saying job करो। जॉब में भी लोग करोड़पति बनते ही बनते हैं, मैक्सिमम लोग जो हैं वैसे ही बनते हैं, but in parallel they also have other income streams. तो जॉब करो, ठीक है, मान लो जॉब से आप एक लाख बना रहे हो, फाइन, नो प्रॉब्लम। वो एक लाख पे अगर मैं इसको मोटा मोटा पकड़ूं, मान लो बीस परसेंट आपका टैक्स आता है या पंद्रह परसेंट टैक्स आता है आपका, पंद्रह हज़ार वहां से चला गया, eighty five thousand in hand you have post tax. अब वो एट्टी फाइव थाउजेंड से आपको खर्चा करना है। अगर यही पैरेलल में मान लो आप आपकी एक साइड हसल भी है, आप जॉब से एक लाख बनाते हो, पंद्रह हज़ार टैक्स, साइड हसल है प्रोफेशनल इनकम, फ्रीलांसर की तरह आप काम कर रहे हो, वहां से भी आप एक लाख बनाते हो, बट बिकॉज वो आपकी प्रोफेशनल इनकम है, without any issues you can show fifty percent as your expenses. तो अगर आप घर से काम कर रहे हो तो घर का कुछ रेंट, बिजली का बिल, इंटरनेट, बिकॉज आप ये सर्विसेज को एक्चुअली यूज कर रहे हैं, आप खपला नहीं करना है, जो एक्चुअल एक्सपेंस है वो दिखाना है, असली एक्सपेंस आप दिखा रहे हो, आपको टी ए डी ए है, राइट, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो आपको मान लो साइड हसल से एक लाख आया, उसमें आप बोलते हो मेरा थर्टी फाइव थाउजेंड का एक्सपेंस था यार, तो उसमें से आपको net taxable income is only sixty five thousand. Thirty five thousand आपने पहले खर्चे निकाल लिए, फिर बचे हुए पे टैक्स देना है, एज कंपेयर टू इनकम पे पहले टैक्स दिया, बचे हुए से खर्चा करना है। This is the reason Amazon जैसे companies billions and billions of dollars बनाते हैं, टैक्स भरते हैं नील, शून्य, नाडा, अंडा। Yes, this is the only reason. And ऐसा क्यों है गाइस? आप बोलोगे यार ये तो बहुत ही नाइंसाफी है, पर ऐसा क्यों है? Businesses they introduce jobs into the economy, वो कंट्री की इकोनॉमी को आगे लेके जाते हैं, वो और दस चीज़ें यहाँ पे पुश होती हैं apart from the economy. Country का डेवलपमेंट बढ़ता है जितने ज़्यादा बिजनेसेस हों, इसलिए बिजनेसेस का टैक्स स्ट्रक्चर थोड़ा अलग होता है हम जैसे इंडिविजुअल से।
So it is a great idea कि आप focus on your job and money will come की बजाय focus on your job, earn more, improve your skill sets, वहां पे प्रमोशन लेते जाओ, बट साथ में साइड में यू डू समथिंग, चाहे वो यूट्यूब है, चाहे वो साइड इनकम है, चाहे कुछ ना कुछ आप यहाँ पे कर रहे हो। उसका फायदा आपको ये होगा कि आप अलग तरह की एक इनकम स्ट्रीम बिल्ड कर पाएंगे। On an average a millionaire has seven streams of income. ये लाइन बहुत लोग बोलते हैं, बहुत गलत तरीके से पेश की जाती है, but I am telling you, अगर आप अच्छा करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं। इसमें बेस्ट मनी मैनेजमेंट टेक्निक अगर आप यूज़ करना चाहें तो ये कर सकते हैं कि आपकी जॉब की जो इनकम आ रही है उससे आपका खर्चा, आपकी सेविंग्स, आपकी इन्वेस्टमेंट चलनी चाहिए। साइड हसल से जो आपकी इनकम आती है पूरा का पूरा इन्वेस्ट कर लो, पूरा का पूरा, without touching it. Lifestyle inflation या लाइफस्टाइल क्रीप मत आने दो। मतलब क्या, मेरी इनकम बढ़ी, मैंने बेटर सोफा ले लिया, इनकम बढ़ी, अब मैं नॉर्मल कैफ़ेज की बजाय अब मैं स्टारबक्स से कॉफ़ी पीता हूँ। उसका प्रॉब्लम क्या होगा, इतनी साइड हसल करने के बाद भी, इतना कुछ करने के बाद भी आप लाइफ भर काम करने पे डिपेंडेंट रहेंगे। आज मैं, आप यंग हैं, हम लोग दिन का पंद्रह घंटा सोलह घंटा काम भी कर सकते हैं। Do you want to do that much work when you are fifty? And will you be able to when you are fifty? Two questions. If the answer is no to either one of these, then आपको इन्वेस्टिंग पे फोकस करना ही चाहिए। अग्रेसिवली फोकस कर लो तो बाद का लाइफ उतना इजी होता जाएगा, बिकॉज पैसा जो है इन्वेस्टिंग से अपने आप आता है। डिविडेंड इनकम आती है अच्छे अच्छे स्टॉक से, ग्रोथ इनकम आती है अच्छे अच्छे स्टॉक से। You can do that, right? अपना पैसा ग्रो कर सकते हो। नंबर चार, जो मैंने बहुत ही ज़्यादा सुना है, all rich people are scum. मैंने नोटिस किया है जैसे जैसे रिच वर्सेस पुअर का या हैव्स एंड हैव नॉट्स का जो गैप है वो बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे टॉक्सिसिटी बढ़ती जा रही है। ये अमीर है ना, इसने कुछ गड़बड़ की होगी तभी अमीर है। ये अमीर है ना, ट्रस्ट फंड, अमीर बाप का बच्चा, राइट। ये अमीर है ना, ओ ऐसे थोड़ी होता है पैसे आ जाता है, कुछ तो गड़बड़ है, कहीं तो क्राइम किया है, ब्लैक मनी है। मैंने बहुत सुना है, बहुत लोगों को बोलते सुना है। Until and unless we start respecting rich people, and मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कोई क्रिमिनल है तो उसको भी रिस्पेक्ट करो, क्रिमिनल है तो क्रिमिनल है। Until and unless we start accepting rich people, हमारा ईगो बीच में ना लाते हुए, until unless we accept that उन्होंने लाइफ में कुछ मेहनत की है, उन्होंने लाइफ में बड़े रिस्क लिए हैं, we are not going to get to that level. अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ हम सब इलॉन मस्क बन सकते हैं, बिकॉज नहीं बन सकते, मेरा इतना दिमाग है नहीं, घंटे भर का भी दिमाग नहीं है अगर मैं इलॉन मस्क से कंपेयर करूँ मेरे दिमाग को। And most of me and you guys, हम लोगों का ऐसा ही हालत है, राइट, कुछ अलग नहीं है इसमें। तो बुरा लग रहा हो तो ठीक है, but same applies to me also, मेरी भी बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो we have to accept that and we have to see कि उन्होंने लाइफ में ऐसा क्या किया कि they have what we don't have today.
राइट? एंड उन्होंने किस तरह के रिस्क लिए, किस तरह की सिचुएशन में थे। इलॉन मस्क पेपाल बनाया, पेपाल से आया सारा पैसा, पूरा का पूरा पैसा नए बिजनेस में डाल दिया, जमीन पे सोया, ऑफिस में सोया, घर में सोया भी नहीं इलॉन मस्क। आज भी वो दिन का अगर एक बंदा है वो दिन का सोलह सोलह घंटे काम कर रहा है, दुनिया का सबसे अमीर आदमी होने के बाद भी। तो they are sacrificing a lot but smartly. Hard work बहुत ज़्यादा ज़रूरी। बहुत सारे लोग मैंने देखा है यूट्यूब पे बोलते हैं बी स्मार्ट, सिर्फ हार्ड वर्क नहीं करो, you have to work smart, hard work में कुछ नहीं रखा। बेवकूफ़। You look at <laughs> any rich person, anybody who is extremely wealthy, they have worked their ass off, they have worked very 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 hard. दिन का अठारह अठारह बीस बीस घंटा काम किया है, तीस तीस साल उन्होंने वेकेशन नहीं लिया है। If that is not you, fine, आप वेकेशन लो, आप अपने हिसाब से करो। मे बी आप बिलियनर नहीं बनोगे, but you will have it your own way. मैं ये नहीं कह रहा हूँ हम सब बिलियनर बने, बन सकते हैं या बनना ही चाहिए, ऐसा नहीं कह रहा हूँ, right? So this all rich people are scum, सब अमीर लोग में कुछ गड़बड़ है। ये हम जब छोड़ देंगे तब हम उनके एक्चुअल चीज़ को देखना स्टार्ट करेंगे कि उन्होंने किया क्या है, एंड उसको हम फिर हमारी लाइफ में एमुलेट कर सकते हैं। नंबर पाँच, जो इंडियन मार्केट में सबसे ज़्यादा पुश किया जाता है, विच आई थिंक जिस पे हमें दो बार तीन बार सोचने की ज़रूरत है, which is real estate and gold are the best investment. Gold के real returns are nothing, nothing, दो तीन परसेंट भी नहीं आते हैं पिछले पचास साल की बात कर लूँ अगर मैं रियल रेट ऑफ रिटर्न्स की। सो, अगर आपने सोने में पैसा लगाया था, आपने पैसा लूज किया है। सोना does not give you dividends even. Real estate, real estate में real estate is the best investment, maybe yes, but जिस तरह का रियल एस्टेट हमें बोला जाता है वो थोड़ा सा गड़बड़ क्रिएट कर सकता है if we have not calculated it enough. घर ले लो, शादी हो जाएगी वगैरह वगैरह। क्या ये गलत बात है घर लेना? नो, मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि आउटराइट गलत है, because you have a place, तो आपका रेंट का खर्चा बचेगा, आप उसको ई एम आई में डालोगे एंड आपका इक्विटी एक जगह पे बढ़ता रहता है, फाइन। बट अगर आप एक ही घर लेने वाले हो, अगर आप दो या तीन रियल एस्टेट की पीस लेने वाले हो, I think that is a great move. एक घर ले लो, दो तीन साल उसमें रहो, उसको रेंट पे दे दो, दूसरा ले लो, दो तीन साल उसमें लो, उसको रेंट पे ले लो, दूसरा दे दो, इसको रीफाइनेंस करके you can get things cleared off pretty well. So it becomes a very interesting thing अगर आप मल्टीपल प्रॉपर्टीज एंगल से सोचोगे। बट मैक्सिमम जो सिखाया जाता है, गोल्ड में पैसा डाल दो, एफडी करा दो, या रियल एस्टेट ले रहे हो तो घर ले लो और उसके बाद और प्रॉपर्टी वाली साइड पे मत जाओ, एक ही घर लो और सो जाओ। And that is a problem. जब रियल एस्टेट के बारे में सोचना, you have to think about cash flow. आप कैसे कैश फ्लो इन्वेस्टमेंट यहाँ पे सेट कर सको, कैसे आप रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हो ताकि आप इनकम जनरेट कर सको, वो इनकम को आप और इन्वेस्ट कर सको। टेक दैट इनकम, उससे ई एम आई पे करो उसी जगह का। लेट जो बंदा रेंट में रह रहा है उस घर में जो आपने लिया है, Let that person pay the EMI and आप वो घर फ्री में बनाओ। सो, मान लो आप आज पेरेंट्स के साथ रहते हो, instead of moving out let's say for the next five years आप एक घर लेते हो, उसको रेंट पे डालते हो, या एक दुकान ले लेते हो, that is better. Businesses, commercial income जो है रियल एस्टेट या कमर्शियल रियल एस्टेट थोड़ी सी बेटर हो जाती है। मान लो आप वैसा कर लेते हो and you don't move out, आपका रेंट का खर्चा नहीं है, आपका ईएमआई आपका किराएदार पे कर रहा है एसेंशियली। हो सकता है आप नेट नेट पॉजिटिव हो, हो सकता है नेट नेट थोड़े से नेगेटिव हो, नहीं दो तीन हज़ार रुपये नेगेटिव, पाँच हज़ार रुपये नेगेटिव, इवन दस हज़ार रुपये नेगेटिव ऑन अ प्लेस जिसका एक्चुअली रेंट पचास साठ सत्तर हज़ार है। या why not, I take that any time of the day. वो एंगल आपको यहाँ पे सोचना पड़ेगा। तो रियल एस्टेट एंड गोल्ड आंख बंद करके ले लो is not an good thing. Uncle लोग बोलेंगे, मेरा एक दोस्त है रिसेंटली उसने काफ़ी अच्छा करना स्टार्ट किया है, बहुत सालों की मेहनत लगी है उसने, so financially he started doing very very well and he was discussing with me recently कि उसके पेरेंट्स उसको प्रेशराइज कर रहे थे कि भाई you are going to get married soon, you should buy a house जिसमें तू रहता है। And that can be a mistake, that might not be a mistake, depends, उसकी सिचुएशन अलग है, आपकी सिचुएशन अलग है। मोर ऑफन दैट नॉट, मेरे ओपिनियन में not the right time, specially when you are as young as he is, जब आप चौबीस पच्चीस साल की रेंज में हो, not the right time. I think you can wait, you can save the money, invest it somewhere else, invest it in cash flow properties rather than you buying a home when you already have a home, your parents का घर जिसमें आप रह सकते हो। ये पांच मनी लाइज हैं एंड ये दीज पांच आर नॉट ऑल, इसके अलावा और भी बहुत सारी होंगी जो आप मुझे नीचे कमेंट में बताएं। ऐसी कौन सी मनी को रिलेटेड लाई है बहुत बड़ी जो आपको बताई गई है बचपन से, आपने सुनी है लोगों के बताते हैं, आपको अब पता लगा है कि वो गलत है एंड वो नहीं होना चाहिए था। नीचे मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं गाइज। आई होप ये वीडियोस जो हैं आपको अच्छे लग रहे हैं। अगर ये वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो make sure to smash that like button. Phone मत तोड़ना, खर्चा नहीं करना है, अपने को इन्वेस्ट करना है आराम से। फ़ोन है तो प्यार से दबा दो, ठीक है, मुक्का मारना है मतलब भाव है, समझ लो। सब्सक्राइब जरूर करें गाइज फाइनेंशियल फंडा पे। मिलते हैं आप लोगों को अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।